हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल EngineersAadda में। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाई कोर्ट ऑफ झारखंड की तरफ से जो वैकेंसी आई है, जेएससी की तरफ से जो वैकेंसी आई है असिस्टेंट clerk के लिए सिविल कोर्ट में, उसके बारे में बात करेंगे। कितना पोस्ट आया है, क्या सैलरी रहने वाला है, क्या एप्लीकेशन फ़ीस है इस फॉर्म को भरने के लिए, इसके बारे में डिटेल से जानेंगे। तो आइए देखते हैं। हाई कोर्ट ऑफ झारखंड की तरफ से जो कि इसमें एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट नंबर फाइव से जो वैकेंसी आई हुई है वो सारी डिटेल इसमें एडवर्टाइजमेंट नंबर फाइव में मेंशन की हुई है कि जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है असिस्टेंट clerk के लिए civil court of the state of Jharkhand में वो आ गया है। और इसमें अल, जो इस पोस्ट के लिए अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग पोस्ट आया है वो भी इसमें हम लोग डिटेल में बात करेंगे। तो जो टोटल पोस्ट आया हुआ है वो चार सौ दस पोस्ट है। यहाँ पे हमें दिख रहा है कि जो टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है वो चार सौ दस पोस्ट है। और अलग-अलग कैटेगरी का हम लोग देखते हैं अगर, तो जनरल कैटेगरी के लिए एक सौ तीस पोस्ट है, एससी के लिए अंठावन पोस्ट, एसटी के लिए एक सौ तिरालीस पोस्ट, बीसी वन के लिए अड़तीस, बीसी सेकेंड के लिए चौदह और ईडब्ल्यूएस के लिए सत्ताईस सीट, यानी कि BC one backward caste one और टू के लिए अड़तीस और चौदह, यानी कि टोटल चार सौ दस वैकेंसी आई हुई है हाई कोर्ट ऑफ झारखंड की तरफ से, जेएचसी की तरफ से। और इसमें कुछ सीट जो है वुमेंस के लिए रिजर्व की गई है। चौदह टोटल जो सीट है वो वुमेंस के लिए रिजर्व की गई है, चार जनरल में, चार एससी में, पाँच एसटी में और एक बीसी वन में, यानी कि टोटल चौदह सीट वुमेंस के लिए इसमें रिजर्व की गई है चार सौ दस वैकेंसी में। अब आइए बात करते हैं कि क्या स्टार्टिंग डेट है एप्लीकेशन का। तो जो स्टार्टिंग डेट है एप्लीकेशन का वो है दस तारीख अप्रैल, यानी कि दस अप्रैल को ये फॉर्म स्टार्ट हो गया है। इसको कोई भी कैंडिडेट्स अगर भरना चाहे तो दस अप्रैल को इस फॉर्म को भर सकता है। और जो लास्ट डेट है वो है इस ऑनलाइन एप्लीकेशन का नौ पाँच दो हज़ार चौबीस, यानी कि जो भी कैंडिडेट्स इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं वो नौ मई से पहले इस फॉर्म को अपना फिलअप कर दें। तो यानी कि अभी इसमें एक महीने का टाइम है, जो भी कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं वो इस फॉर्म को फिलअप कर दें। अब हम लोग बात करते हैं कि पे स्केल और क्या एलिजिबल क्वालिफिकेशन रहनी चाहिए कि जिससे कैंडिडेट्स अप्लाई कर सके। तो पोस्ट का जो नाम है असिस्टेंट या फिर clerk for civil courts of the state of Jharkhand. और जो पे लेवल है वो पे लेवल चार लेवल का रहने वाला है, पे लेवल फोर। और इसमें जो सैलरी रहने वाली है पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये रहने वाली है, यानी कि पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये के बीच में सैलरी इसमें रहेगी। और जो अब बात करते हैं हम लोग मिनिमम क्वालिफिकेशन जो क्या चाहिए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है जो कि हम लोग इसमें फॉर्म को फिलअप कर सकें। तो इसमें ग्रेजुएशन या फिर उसके इक्विवेलेंट कोई डिग्री किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या फिर इंस्टीट्यूट से रहे, और जो भी कैंडिडेट्स इस फॉर्म को फिल करें उनको कंप्यूटर का नॉलेज रहे। यहाँ पे स्पेशली मेंशन किया गया है कंप्यूटर ऑपरेशन is essential, क्योंकि ये जो जॉब है असिस्टेंट clerk की उसमें कंप्यूटर वर्क रहेगा, तो इसलिए इसमें कंप्यूटर मान्य किया गया है। तो यानी कि जो भी कैंडिडेट ग्रेजुएट हैं वो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं।
यहाँ पे मिनिमम क्वालिफिकेशन बोला है कि जो लास्ट डेट आप सप्लाई कर रहे हैं उससे पहले आपका अपीयरिंग नहीं, आप अपनी क्वालिफिकेशन कंप्लीट कर लिए रहे, यानी कि ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट चाहिए। और आपको कंप्यूटर का नॉलेज रहे, कंप्यूटर एप्लीकेशन का नॉलेज रहे। और इसमें कंप्यूटर एप्लीकेशन में आपको जो टाइपिंग की स्पीड है कंप्यूटर पे, वो मिनिमम टाइपिंग स्पीड 20 वर्ड पर मिनट रहना चाहिए आपको, यानी कि मिनिमम आपको 20 वर्ड्स पर मिनट आपको टाइप करने रहेंगे कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम में। अब बात करते हैं हम लोग एज की, तो एज जो है 21 साल से ऊपर के कैंडिडेट्स या 21 साल या 21 साल के ऊपर के कैंडिडेट्स इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जो भी कैंडिडेट्स की एज 21 साल से एबव है इस फॉर्म को भर सकते हैं और 35 साल से कम रहनी चाहिए, यानी कि मिनिमम एज 21 ईयर्स है और मैक्सिमम एज 35 ईयर्स है। यानी कि जो भी कैंडिडेट्स इस फॉर्म को भर रहे हैं वो आराम से अपना 21 साल से 35 साल के बीच में रहे इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और यहाँ पे ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए और बाकी कैटेगरी के लिए ए, कुछ वो दिया गया है कि जैसे ई डब्ल्यू एस और अनरिजर्व के लिए 35 है, लेकिन इनके साथ B C one and B C two के लिए 38 साल है और 40 साल है एस टी एस टी के लिए, यानी कि बाकी अदर कैटेगरी के लिए एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पे दिया हुआ है। अब हम लोग बात करते हैं कि इस फॉर्म को अप्लाई कैसे करेंगे और क्या इसका एप्लीकेशन फ़ीस रहने वाला है। तो यहाँ पे कुछ क्राइटेरिया लिखा गया है कि कैसे फ़ोटो और सिग्नेचर हम लोग को अटैच करना है। और अब बात करते हैं हम लोग कि क्या एग्जामिनेशन फ़ीस रहने वाला है। तो जो एग्जामिनेशन फ़ीस है वो पाँच सौ रुपये है। किसके लिए? जनरल कैटेगरी के लिए, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए, B C one and B C second categories के लिए, और एक सौ पच्चीस रुपये जो है वो रहने वाला है S C S T categories के लिए। यानी कि जनरल कैटेगरी के अगर या फिर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के किसी को भी ये फॉर्म भरना है तो पाँच सौ रुपये का उन्हें पेमेंट करना रहेगा ऑनलाइन, और एक सौ पच्चीस रुपये S C S T student को। अब बात करते हैं कि ये पेमेंट कैसे होगा। तो पेमेंट आप डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से भी कर सकते हैं, यूपीआई या फिर नेट बैंकिंग, किसी भी कार्ड किसी भी तरीके से आप पेमेंट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा वैकेंसी आया हुआ है और जो भी ग्रेजुएट स्टूडेंट है उनके लिए जो प्रिपरेशन कर रहे हैं काफ़ी अच्छा मौका है कि वो असिस्टेंट clerk की जॉब कर सकते हैं हाई कोर्ट में झारखंड में, और उसमें 410 पोस्ट हैं तो और सैलरी भी काफ़ी अच्छी है, पच्चीस हज़ार से लेके आपका इक्यासी हज़ार के अप्रॉक्स आपकी सैलरी रहने वाली है। काफ़ी अच्छा मौका है, जाइए आप लोग इस फॉर्म को फिलअप कीजिए और ऐसे ही और जॉब अपडेट पाने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching, bye.